आज इस पाठ में हम मोहम्मद जायसी, जिनको मलिक मोहम्मद जायसी के नाम से जाना जाता है, मलिक इनका एक पद का पद सूचक ये शब्द है मलिक, और इनका नाम जायसी इनको बुलाया जाता था क्योंकि जायस गांव में ये पैदा हुए थे। मलिक मोहम्मद जायसी के लिखे दो कड़बक पढ़ने जा रहे हैं और आपकी पुस्तक में जो पाठ दिया गया है और जो जानकारी इनके विषय में दी गई है वह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसी को आपको याद रखना है क्योंकि जो जन्म और इनकी मृत्यु की तिथि है वह सही सही ज्ञात नहीं है। अनुमान के आधार पर आपको अलग-अलग जगह अलग-अलग तिथि देखने को मिल सकती है, इसलिए कंफ्यूज ना हो। सिर्फ आपकी जो किताब में दी गई है तिथि उसी को आप परीक्षा के लिए याद रखें। तो इनका जन्म अनुमानतः चौदह सौ बयानवे ईस्वी में हुआ और इनकी मृत्यु 1548 के आसपास हुई। कहीं-कहीं आपको 1542 भी लिखा हुआ मिलेगा, तो आपकी पुस्तक में 1548 है। इसी तिथि को आप याद रखेंगे क्योंकि जब एमसीक्यू आपको आंसर करने होंगे तो वही उत्तर मान्य होंगे जो आपकी पुस्तक में हैं। निवास स्थान इनका जायस गांव रहा और ये आज के उत्तर प्रदेश के रायबरेली में स्थित है जायस गांव। इनकी कब्र अमेठी में, अर्थात इनकी मृत्यु वहाँ हुई होगी। और इनके पिता का नाम मलिक राजे अशरफ था। इसको कई जगह हम मलिक शेख ममरेज के नाम से भी देखते हैं। तो इनके पिता के नाम में अगर आपको ये दोनों नाम में से कोई एक नाम मिलता है तो आप एमसीक्यू में उसी को सेलेक्ट करेंगे। मलिक मैंने जैसे बताया एक पदनाम है, एक टाइटल है जो सम्मान के तौर पर दिया जाता था, तो वह है। इनके गुरु सूफी संत शेख मोहदी और सैयद अशरफ जहांगीर माने जाते हैं। और इन्होंने आरंभ में जायस गांव में रहते हुए किसानी की और बाद में जो शेष जीवन था वह फकीरी में गुजारा। बचपन में ही ये अनाथ हो गए थे, इनके माता-पिता की मृत्यु हो गई थी। साधु फकीरों के बीच में उन्होंने अपना जीवन गुजारा। और इनकी कुरूपता का कारण बचपन में हुई चेचक थी, जिसके कारण इनकी एक आंख चली गई थी और एक कान से भी ये वंचित हो गए थे। और अपनी कुरूपता के बावजूद ये मृदुभाषी थे और बहुत विद्वान थे। इनकी जो कृतियां हैं, प्रमुख रूप से आप तीन कृतियां याद रखिए, पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। इसके अतिरिक्त इनकी जो कृतियां मानी जाती है, चित्ररेखा, कहरा नामा, गहर और मसला या मसला नामा और चंपावत, होलीनामा, इतरावत आदि कृतियां भी उल्लेख में आती हैं। तो मुख्य रूप से इनकी कृतियां पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम हैं। इनकी काव्य रचनाएं दोहा, चौपाई आदि छंदों में कड़बक शैली में निबद्ध हैं और अधिकतर इन्होंने जो भाषा का प्रयोग किया है, अवधी भाषा का प्रयोग अपनी काव्य रचनाओं में किया है। और इन्हें प्रेम की पीर के कवि भी कहा जाता है। मुख्यतः मुख्यतः ये श्रृंगार रस के कवि हैं और श्रृंगार रस में भी वियोग श्रृंगार रस, श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार रस और वियोग श्रृंगार रस। तो वियोग श्रृंगार रस में इन्होंने अद्भुत लिखा है और इन्हें प्रेम की पीर के कवि भी कहा जाता है। इनकी कुरूपता के विषय में आ, कुछ इस प्रकार से कहा जाता है कि उनको देखकर दिल्ली का पठान बादशाह हंस पड़ा था। तब जायसी ने उनको संबोधित करते हुए कहा, मोही का हंसित की हंसित को रही, अर्थात मुझ पर क्यों हंसते हो, मेरे उस बनाने वाले कुम्हार पर हंसो। अर्थात हम सब ईश्वर की रचनाएं हैं, अगर मुझ में कुछ कमी है तो वो ईश्वर की रचना में कमी हुई ना। तो ईश्वर जो कुम्हार है, जिसने इस आ, को रचा है, इसे गढ़ा है, मुझे गढ़ा है, तो उस पर हंसो, उसकी कमी है ये। तो इस तरह से आप देखिए उनकी विद्वता यहाँ झलकती है कि किस तरह से उन्होंने अपनी बात को सीधा सीधा यहाँ पर बादशाह के सामने रख दिया, बहुत ही तरीके से रखा। वे ज्योतिष विद्या और वेदांत और हठयोग में भी निपुण थे, विद्वान थे और उन पर तत्कालीन मत मतांतरों का भी प्रभाव उनकी काव्य रचनाओं के द्वारा हमें देखने को मिलता है। अमेठी के राजा में, राजा के दरबार में, अमेठी के राजा के दरबार में उनका बड़ा सम्मान था। और एमसीक्यू कुछ इस प्रकार से आ सकते हैं। मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म हुआ था, आपको ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे क, ख, ग और घ, चारों ऑप्शन पढ़िए और इसमें जो सही ऑप्शन है उससे आप सेलेक्ट करके उत्तर लिखिए। तो यहाँ जो ऑप्शन सही ऑप्शन है वह आपकी पुस्तक में दिए गए विवरण के अनुसार, दी गई जानकारी के अनुसार यह उत्तर सही है।
और कड़बक क्या होता है? अब जो हम दो कड़बक आपकी पाठ में संकलित हैं उनको पढ़ने जा रहे हैं। कड़बक किसी भी बात को स्पष्ट रूप से अर्थात बिना लाग लपेट के कह देने कह देने की शैली है, एक तरह की शैली है। तो प्रस्तुत कड़बक, अब जो हम पहला कड़बक पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं वह उनके महाकाव्य पद्मावत के स्तुति खंड के प्रारंभिक छंदों से लिया गया है। सीधा सीधा आप कह सकते हैं कि यह अंश स्तुति खंड से लिया गया है। एक नयन कवि मोहम्मद गुनी, इसको पहले हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसका अर्थ समझेंगे, फिर इसको व्याख्या सहित समझेंगे। तो एक नयन कवि मोहम्मद गुनी, सोई विमोखा जई कवि सुनी, चांद जैस जग विधि अवतारा, दीन कलंक कीन उजियारा, जग सूझा एकई नैनाहे नैनाहा, उवा सूख अस नखतन माहा। जौ लही अम्बही डाब न होई, तौ लही सुगंध बसाई न सोई, कीन समुद्र पानी जो खारा, तो अति भयउ असूज अपारा, जो सुमेरु तिरसूल बिनासा, भा कंचन गिरि लागा आकाशा। जौ लही घरी कलंक न परा, कांच होई नहीं कंचन करा। एक नयन जस दर्पण, ओत ही निर्मल भाव, सब रूपवंत गही मुख जो वही कई चाओ। अब इसे हम इसके जो कठिन शब्द हैं उनके अर्थ देखते हैं। एक नयन, नयन का अर्थ होता है नेत्र। इसके पर्यायवाची आप देख सकते हैं, आंख, नेत्र, चक्षु। कवि कवि, मोहम्मद मोहम्मद जायसी, गुनी गुणवान गुणी, सोई वही, विमोखा मोहित, जेई जिसने, कवि कवि कवि। यहाँ देखिए कवि लिखा है, यहाँ कवि लिखा है, और दोनों का अर्थ पोएट यानी कवि ही है। सुनी सुना। चांद चंद्रमा, चंद्रमा का पर्यायवाची क्या है? चंद्रमा का पर्यायवाची चंद्रमा है, शशि है। और जईस जैसा, जग दुनिया, विधि विधाता, और अवतारा अवतरित, दीन दिया, कलंक, कलंक का अर्थ है यहाँ पर अंधकार, और कीन किया उजियारा उजाला यानी रोशनी, जग दुनिया, सूझा देखा, एक ही नैना नैना, उवा उदित, सुख सूख शुक्र शुक्र तारा। आपने आसमान में देखा होगा शुक्र तारा, शाम के समय आप देखिए सबसे चम, चमकता हुआ, सबसे अधिक चमकता हुआ तारा जो दिखता है वही शुक्र तारा है। अस नक्तन, नक्तन मीन्स नक्षत्र, महाबीज। जौ लही अम्बही, अम्बही आम को कहते हैं, आम का पर्यायवाची आम्र भी होता है।
डाब फूटती मंजरी, जो बौर होता है, आम बनने से पहले जो बौर फूल से खिलते हैं उसे मंजरी भी कहते हैं, बौर भी कहते हैं, न हुई तो लही सुगंध, सुगंध मीन्स सुगंध, सुवास यानी अच्छी खुशबू, बस आई ना सोई, यानी आम की मंजरी जब फूटती है तभी उसकी सुगंध सुगंध फैलती है, ये आम की मंजरी बौर। तो यहाँ आगे हम समझेंगे जिस प्रकार आम में नुकीली डाबें नहीं निकलती तब तक उसमें सुगंध नहीं आती, यानी आम में सुगंध आने के लिए डाब ही उगती है। यानी जो छोटी छोटी आप ध्यान से देखें उसको कभी हाथ में लेके तो छोटी छोटी हरे रंग की कांटे जैसी, कांटा नहीं होती, कांटे जैसी नुकीली सी होती हैं। डाब युक्त मंजरियाँ निकलना ज़रूरी है। डाब के कारण आम की खुशबू बढ़ जाती है, ठीक। और ये इन्होंने उदाहरण दिया है यहाँ पे कि उसी प्रकार गुण के बल पर व्यक्ति समाज में आदर पाने के लायक बन जाता है। इसको आगे हम समझेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। कीन समुद्र पानी जो खारा तो अति भयो, तो पानी यानी पानी, जल, समुद्र, सागर, सागर आ, इसको सागर जो होता है अपार है, विशाल है, लेकिन उसका पानी खारा है, कोई पी नहीं सकता, ये उसकी कमजोरी है, लेकिन उसकी अपारता उसका गुण है। तो यही खारापन के होते हुए भी अथाह गहराई और असीम सागर, असीम आकार के कारण समुद्र को यानी सागर को हम महत्व देते हैं, उसकी विशालता का गुण गाते हैं। तो यहाँ कवि एक बार फिर से कहना चाहता है कि उसका कुरूप होना उसके लिए उसकी कमी नहीं है, उसका वरदान ही होगा। तो जो सुमेरु त्रिशूल, अब एक और उदाहरण उन्होंने दिया कि सुमेर पर्वत जो है उस पर जब शिव जी का त्रिशूल लगा था उसके बाद वह कंचन की तरह चमकने लगा था। तो वह कह रहे हैं कि पर्वत, सुमेरु पर्वत की यशगाथा भी शिव के त्रिशूल के स्पर्श के बिना निरर्थक है। कंचनगिरी, कंचन मीन्स सोना, गिरी मीन्स पहाड़, तो पहाड़ जो सोने के समान है। और जो लगी घड़ी, घड़ी मीन्स घड़िया, घड़िया, घरिया, घटिया, कई तरह से इसको बोला जाता है। ये, ये सुनार जो होते हैं उनके पास जो कुलिया होती है या इसको हम घरिया कहते हैं, जिसमें वे अपने आभूषणों को, सोना चांदी को, धातुओं को पिघलाते हैं, गलाते हैं, तो उसको हम घड़ी या घड़िया, घरिया कहते हैं। कांच मीन्स कच्चा, कच्ची धातु, नॉट वो ग्लास वाला कांच नहीं, कच्ची धातु। उसको जब इस घरिया में डाला जाता है उसके बाद ही वो कंचन होती है, यानी चमकती है, सोना बनती है, खरा बनती है। तो सोने की कच्ची धातु को जब सोनार घड़ी में डालता है यानी घड़िया में डालता है और उसमें कुछ केमिकल डालता है, मैल जिसको एक मैल में से एक तरह का रसायन होता है, घरिया का मैल, तो वो डाला जाता है, तब वह कच्ची धातु खरी होती है, यानी सोने की तरह चमकती है, सोना बनती है। तो अब इसमें जो आशय है वह यही है कि जायसी का ये जो कलंक है, एक नेत्रहीन, उसका एक नेत्र नहीं है, ये उसका जो उसकी कमी है, यह उसे खरा सोना बना देगी, क्योंकि घटी या घटिया जो घरिया है उसमें तपाए बिना सोना भी नहीं निकलता। तो आगे इसको जा समझेंगे। कहना तो वो यही चाह रहा है, ये सभी प्रतीक का, ये जो सभी प्रतीक आप पढ़ रहे हैं, इनके उदाहरण को बताते हुए यही सिद्ध करना चाह रहा है कि मेरा एक नेत्र एक नेत्र नहीं है, यह दोष जो है वह मुझ में कोई कमी नहीं देता, क्योंकि मेरी काव्य प्रतिभा उन सबसे बहुत ऊपर है। एक नयन जस दर्पण, एक नयन, दर्पण मीन्स दर्पण, निर्मल मीन्स बिना किसी मल के, अर्थात बिना किसी गंदगी के, और रूपवंत रूपवान, जो सारे रूपवान हैं, और वो क्या करते हैं, वे उसके पाँव पकड़कर चाव से उसका मुंह देखते हैं, अर्थात उसका सम्मान करते हैं। तो यह जो एक नयन है यह तो दर्पण के समान है। दर्पण क्या होता है, वह मैल रहित होता है, उसमें जो आप हैं वही दिखता है। तो मेरा जो नेत्र है उस दर्पण के समान है, उसका भाव एकदम निर्मल है। वह कुरूप अवश्य, हम मैं अपने आप को कहते हैं कि मैं कुरूप अवश्य हूँ, इस एक नेत्र के कारण मैं कुरूप दिखता हूँ, परंतु मेरे इस रूप को, मेरी इस कमी के साथ लोग मुझे स्वीकारते हैं, मुझे सम्मान देते हैं। ये जो सभी रूपवान हैं, इसी कुरूप व्यक्ति के पांव पकड़कर चाव से उसका मुंह देखते हैं, अर्थात उसका सम्मान करते हैं। इसको हम आगे समझेंगे। तो अब देखिए जो प्रसंग है इस पूरे अंश का, ये जो पूरा छंद है, इसमें कवि मलिक मोहम्मद जायसी अपनी कुरूपता और एक आंख से अंधे होने पर भी शोक प्रकट नहीं करते, अफसोस प्रकट नहीं करते। वे आत्मविश्वास के साथ अपनी काव्य प्रतिभा के बल पर लोकहित की बातें करते हैं। प्राकृतिक जो प्रतीक हैं, अभी आपने देखे कौन-कौन से प्रतीक हैं, उपमान जो दिए हैं अपने से तुलना करते हुए उन्होंने जो प्रतीक रखे हैं, जो जो प्राकृतिक हैं, उनके द्वारा जीवन में गुण की महत्ता की विशेषताएं बताई हैं। तो अब हम इसे लाइन वाइज समझते हैं। तो कवि कहते हैं एक नयन वाले कवि मोहम्मद जायसी बहुत ही गुणी हैं, गुणवान हैं। जिस भी व्यक्ति ने उनको सुना वह उनसे प्रभावित हुआ, अर्थात उनके काव्य को सुनकर सभी जन मोहित हो जाते हैं। जैसे चांद की रोशनी अंधकार को दूर करती है, वैसे ही वे भी इस संसार में अवतरित हुए हैं, अर्थात इस संसार का अंधकार दूर करने वाले कवि हैं वे। और संसार ने उनके इस एक नेत्र को नक्षत्रों के बीच चमकते हुए शुक्र तारे की तरह देखा है। अर्थात लोगों ने उनके गुण को देखा है, उनकी कमी को नहीं देखा है। फिर वे कहते हैं कि जैसे डाब के कारण आम की खुशबू बढ़ जाती है, ठीक उसी प्रकार गुण के बल पर व्यक्ति समाज में आदर पाने का हकदार बन जाता है। उसकी कमी लोगों को दिखाई नहीं देती, उसके गुण दिखाई देते हैं। ये गुण आम की सुगंध है, ये आम की जो सुगंध है वो उनके गुण का प्रतीक है और डाब उनकी कुरूपता का। तो इस तरह से यहाँ पे उन्होंने आम और डाब का उदाहरण दिया। आगे वे समुद्र और उसके खारेपन और उसकी विशालता के बारे में बताते कहते हैं कि जिस प्रकार खारेपन के होते हुए भी अथाह गहराई और असीम आकार के कारण समुद्र की महत्ता है। फिर आगे कहते हैं सुमेरु पर्वत शिव त्रिशूल, शिव के त्रिशूल द्वारा चोट खाकर सोने जैसा रूप धारण कर लेता है, सोने के पर्वत में बदल जाता है। तो उसी तरह मेरा यह अवगुण भी मुझे आ, मुझे और निखारेगा, मेरा यह अवगुण मुझे निराश नहीं करेगा, मुझे और निखारेगा, मुझे और गुणवान बनाएगा। और सुमेरु पर्वत की जो यश गाथा है वो शिव के त्रिशूल के स्पर्श के बिना निरर्थक है। अर्थात जिस तरह से शिव के त्रिशूल से उस पर्वत को चोट लगी और वह सोने की तरह चमकने लगा, तो उसी तरह से मेरा यह अवगुण भी मुझे और अधिक निखारेगा। कहने का अर्थ है मेरा यह अवगुण मेरी प्रतिभा के सामने टिक नहीं पाएगा, लोग मेरी प्रतिभा को जानेंगे। जैसे घरिया में तपकर, फिर आगे एक और उदाहरण देते हैं कि जैसे सुनार की घरिया जिसमें वह आभूषणों को गलाता है, एक रसायन डालकर उसमें उसे साफ करता है, खरा बनाता है, कच्ची धातु को खरा बनाता है। तो कहते हैं जैसे घरिया में तपकर कच्चा सोना भी चमकते सोने का रूप पा लेता है, उसी प्रकार कवि का जीवन एक नेत्रहीनता के कारण दोष भाव उत्पन्न तो करता है, परंतु यह दोष उसकी काव्य प्रतिभा के आगे टिक नहीं पाता। उसकी काव्य प्रतिभा के आगे सब कुछ गौण पड़ जाता है, अर्थात सब कुछ फीका पड़ जाता है। उसकी काव्य प्रतिभा ही लोगों को दिखाई देती है, उसके गुणों को बढ़ाती है।
आगे वे कहते हैं कि जिस प्रकार दर्पण निर्मल और स्वच्छ होता है, जैसी उसकी छवि होती है वैसा ही, जैसे जिसकी छवि होती है वैसा ही उसको उसमें अपना अक्स दिखाई देता है, प्रतिबिंब दिखाई देता है। ठीक उसी प्रकार कवि का भी व्यक्तित्व है। कवि का व्यक्तित्व निर्मल और स्वच्छ है और उसका जो हृदय है वह निर्मल है। उसकी कुरूपता और एक आंख के अंधेपन से उस पर, उसके व्यक्तित्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उसका यह जो व्यक्तित्व है जिसके कारण उसने लोक मंगलकारी काव्य सृजन किया है और सारे जग को मंगलमय कर दिया है, तो इसी कारण जो रूपवान हैं वे भी उसका सम्मान करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं और अपने शीश नवाते हैं। अर्थात कवि के गुण उसे सम्मान दिलाते हैं, उसकी कुरूपता के आगे आ, उसकी कुरूपता को गौण बना देते हैं। तो यहाँ उसके आत्मविश्वास को आप देखिए कि कवि को अपनी प्रतिभा पर कितना विश्वास है। एक तरह से ये संदेश भी है कि हमें किसी भी जो चीज़ है उसकी बाहरी सुंदरता को नहीं, आंतरिक सुंदरता को देखना चाहिए, वही विशेष होती है। तो यहाँ पर हम जो विशेष लिखेंगे उसमें भाषा अवधी भाषा है और चौपाई भी है, दोहा भी है, छंद और शैली जो है वो कड़बक शैली है। यहाँ सूफी शैली भी आप लिख सकते हैं। गुण प्रसाद है, माधुर्य गुण नहीं है इसमें, गुण प्रसाद है, रस शांत है, अनुप्रास अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है। और जब यह प्रश्न किया जाता है कि पहले कड़बक में कवि ने अपने लिए किन किन उपमानों की बात की है या चर्चा की है, तो आप कह सकते हैं या लिख सकते हैं चांद, शुक्र तारा, अम्ब यानी आम, समुद्र, सुमेरु, घड़ी, दर्पण आदि उपमानों का प्रयोग अपने लिए किया है। और पहले कड़बक में संज्ञा पद अगर आप देखें तो वे हैं, कुछ संज्ञा पद यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं आप, नयन, कवि, मोहम्मद, चांद, विधि, अवतार, सुख, नख, अम, डाब, सुगंध। संज्ञा शब्द होते क्या हैं, ये सब नेमिंग वर्ड्स हैं, यानी जो किसी व्यक्ति या वस्तु विशेष की के नाम होते हैं। हाँ, तो यहाँ पर सुगंध, समुद्र, भाव भी, इसमें भाव का नाम भी हो सकता है। तो सुगंध, पानी, सुमेरु, त्रिशूल, कंचन, गिरी, आकाश, कांच, ये घर ही होगा, और कांच, कंचन, दर्पण, मुख, इस तरह से आप यहाँ पर संज्ञा पदों को देख सकते हैं।